दोस्तों, सलमान खान का अगला कदम ऐसा है कि आप लोग भी ताज्जुब करेंगे। वो बर्बाद होने के लिए फिर से तैयार हो चुके हैं और कौन सा नया स्टेप उन्होंने उठाया है जिस कारण से पूरे सोशल मीडिया पे लोगों ने उनको फिर से एक बार ट्रोल करना शुरू कर दिया। सुशांत की बरसी पे उनकी बहन श्वेता कृति ने क्या कहा कि आने वाले जून में मैं क्या करने वाली हूं वो बताएंगी। वेस्ट बंगाल में जिस तरह से टोर्नेडो साइक्लोन आई है, जिस तरह से वहां का माहौल हुआ है, पूरी तरह से वहां की जो कार्य व्यवस्था है, वहां का घर है, वहां का जिस तरह से ट्रांसपोर्टर मीटर लगे हुए हैं लाइट बिजली के, वो किस तरह से उड़ जाता है, क्या क्षति हुई है, आपको दिखाऊंगा इस video के एंड में। सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा वायरल हो रही है वो वीडियो, तो इस video को देखने के लिए आपको video के अंत तक बने रहना होगा। आपको बता दूं दोस्तों कि एसएसआर की जिस तरह से इस दुनिया से गए एक साल होने को है, जून महीने में एक साल हो जाएगा, उनकी बहन हमेशा आवाज़ उठाती हैं और इस बार बुद्ध पूर्णिमा के शुभ अवसर पे उनकी बहन ने एक इंस्टाग्राम पे पोस्ट शेयर करा है और उन्होंने बताया है कि मेरी प्लानिंग क्या होगी, जून महीने में मैं क्या करने वाली हूं अपने भाई के लिए। उन्होंने बहुत ही शांतिपूर्वक और बहुत ही इमोशनल होकर के ये बातें कही हैं, जिसको देख करके पूरे एसएसआरियन, पूरे लोगों ने काफ़ी ज़्यादा अप्रिसिएट किया है श्वेता सिंह कृति को। और उन्होंने कहा है कि Sushant Singh Rajput की बहन हो तो ऐसी हो, और पूरी तरह से निष्ठावान होकर के वो सारी बातें कहीं। बताऊंगा आपको कि उन्होंने क्या प्लानिंग करी है जून महीने के लिए बरसी में अपने भाई के लिए। दोस्तों, यहाँ पे बस आप लोगों से यही कहना चाहूँगा कि उनकी बहन जिस तरह से प्लानिंग करी है, उन्होंने पूरी तरह से अच्छे से हर चीज़ों को सोचा है, लेकिन क्या हम लोग एसएसआरियंस होने के नाते, इंफॉर्मेशन अपडेट करने के नाते, और आप लोग बड़े जो फैंस हैं, आप लोग एसएसआरियंस हैं, वॉरियर्स हैं, तो आप लोगों को भी कुछ करनी चाहिए जिस तरह से उनकी बहन कर रही हैं और करती आ रही हैं। मुझे उम्मीद है कि आप सब कुछ ना कुछ एसएसआर के लिए ज़रूर करेंगे, क्योंकि आज तक एक साल होने को है और आप लोगों ने हमेशा अपनी आवाज़ को उठाते रहा और हमेशा एकजुटता से इस मिशन में हमेशा आगे बढ़ते रहे। तो इस पे उनकी बहन की भी काफ़ी आशा है, उम्मीद है कि पूरे एसएसआरियंस इसमें मेरा ज़रूर साथ देंगे। अब आपको बता दूं कि उनकी प्लानिंग क्या है, जो कि बुद्ध पूर्णिमा में उन्होंने इस चीज़ को रिवील करा कि जून महीने में मैं बिल्कुल शांति चाहती हूँ, मैं एकांतवास होना चाहती हूँ। उन्होंने पोस्ट शेयर करके Sushant Singh Rajput की फोटो और उनके साथ बुद्ध भगवान की फोटो शेयर करते हुए उन्होंने ये चीज़ें कही और बताई कि मैं एकांतवास होना चाहती हूँ, मैं जंगल में पहाड़ों के बीच में जाना चाहती हूँ। और Sushant Singh Rajput भी बिल्कुल वैसे ही थे, बिल्कुल शांत और सुशील स्वभाव के थे। उन्होंने कहा कि मैं जंगल के बीच में जाके एकांतवास होकर के मैं एस की यादों में अपनी ज़िंदगी के कुछ हसीन पल लम्हों को बिताना चाहती हूँ, याद करना चाहती हूँ। उन्होंने ये भी कहा कि मेरे भाई का शरीर तो नहीं है, लेकिन उसकी आत्मा, उसकी पवित्रता, उसकी निष्ठा, वो अपनी ज़िंदगी में जो करना चाहता था वो सारी यादें हमसे जुड़ी हुई हैं। उन्होंने आगे ये भी कहा कि मैं अपने भाई के इंसाफ के लिए हमेशा लड़ती रहूँगी। और एक बात और उन्होंने कहा पूरे एसएसआरियंस के लिए, उन्होंने ये कहा कि वहाँ पे जाने के बाद मेरे सेल्स मोबाइल्स काम नहीं करेंगे, नेटवर्क नहीं होगा, अगर मैं कोई भी पोस्ट शेयर ना करूं, अगर मैं सोशल मीडिया पे एक्टिव ना रहूं, तो कृपया आप लोग उदास ना हो, परेशान ना हो। ये मिसाल देनी पड़ेगी कि श्वेता सिंह कृति को ये पता है कि कितनी भी मुसीबत आए मुझे आगे रहना है, चाहे कोई भी कितनी भी प्रॉब्लम आए हमें आगे डटकर सामना करना है उस मुसीबत से। बहुत सारी मुसीबत आई लेकिन वो पीछे नहीं हटी। और श्वेता सिंह कृति को यह भी पता है कि पूरे एसएसआरियंस जो एसएसआर के फैंस हैं, करोड़ों लोग आज मेरे पीछे हैं, आज मुझे कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हैं, जिस कारण से आज देख लीजिए श्वेता कृति कोई भी बातें करती हैं, कोई भी तरह की ट्वीट करती हैं, कितनी बेबाकी तरीके से करती हैं और जो भी बातें करती हैं पूरी बोल्डता से अपनी आवाज़ को रखती हैं। वो डरती नहीं है क्योंकि उनको पता है कि एसएसआरियंस जिस तरह से आज हैं हमारे साथ, वो ज़रूर हमारे साथ रहेंगे और हमारे हर एक कदम पे रहेंगे। तो दोस्तों आप लोगों से यही उम्मीद है कि आप सब श्वेता सिंह कृति को सपोर्ट करें, उनकी हर एक एक्टिविटी पे उनका साथ दे। आप लोगों से यही उम्मीद है और उनकी बहन का भी यही आप लोगों से एक्सपेक्टेशन है। सलमान खान के लिए शायद ये आखिरी चांस है, एक रिस्क ले रहे हैं वो कि क्या इस रिस्क में खेलने के बाद मैं जीत पाऊंगा कि नहीं जीत पाऊंगा। अब सलमान खान अपने आप को भांप रहे हैं कि अब मैं जो कदम उठाऊंगा क्या उसमें सफल हो पाऊंगा या नहीं, लेकिन बताऊंगा आपको कि क्या फिर से एक ऐसी कदम उठाने वाले हैं जिसमें उन्होंने अपने बर्बादी का रास्ता खुद बना लिया है। सारे खान्स में जो भी खान्स हैं, चाहे वो शाहरुख खान हो, सलमान खान हो, आमिर खान हो, उन सब में से सलमान खान भाईजान बनते हैं। और जिस तरह से पाँच साल में इनकी फिल्में पूरी तरह से हवा हवाई हो गई है, इनकी फिल्मों की रेटिंग जो है पूरी तरह से गिर गई है। जिस तरह से सुल्तान आई, चलो सुल्तान कुछ हद तक ठीक रही, रेटिंग अच्छा मिला, लोगों का प्रोत्साहन मिला, लेकिन उसके बाद जिस तरह से पाँच छः फिल्में इनकी लगातार, जैसे दबंग थ्री हो गई, रेस थ्री हो गए, पूरी तरह से टाइम टाइम फिस हो गई फिल्में बॉक्स ऑफिस पे। लोगों ने तो एक्सपेक्ट किया था कि दबंग थ्री अच्छा कारोबार करेगी, लोगों ने यह भी एक्सपेक्ट किया था कि रेस थ्री तो बहुत वंडरफुल फिल्में बनेंगी सलमान खान की, बहुत ज़्यादा बॉक्स ऑफिस पे अच्छा खासा कमाएंगी, लेकिन जिस तरह से बॉक्स ऑफिस पे मुंह औंधे गिरी है ये फिल्में और उनकी पूरी तरह से जिस तरह से रेपुटेशन का जो जिस तरह से मटिया मेल हुआ है, अब कहीं ना कहीं सलमान खान को लेकर के लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि इस दद्दू को, इस चाचा को अब फिल्म इंडस्ट्री से रिटायर ले लेना चाहिए, क्योंकि अब इनको जो रोल मिलेगा वो कैरेक्टर जो रोल प्ले करेंगे वो अब किसी के दादा की रोल प्ले कर सकते हैं या फिर किसी के पिता की या फिर बड़े भाई की, वो एज अ लीड एक्टर काम नहीं कर सकते।
एज उन्हें सपोर्टिंग रोल ही करेंगे तभी वो फिल्म इंडस्ट्री में टिक पाएंगे, नहीं तो नहीं टिक पाएंगे। कुछ लोगों ने यह भी कहा कि अभी जिस तरह से वो फिल्में प्रोड्यूस करते हैं अब उनको कहीं ना कहीं अब बंद करना होगा, क्योंकि बैक टू बैक फिल्में जिस तरह से फ्लॉप दे रहे हैं वो अपना इतना ज़्यादा इन्वेस्ट करना उनके लिए अच्छा नहीं होगा, बर्बादी का रास्ता उन्होंने खुद बनाया है। सलमान खान समय के वक्त को भांप रहे हैं कि क्या ये समय मेरे लिए सही है या गलत है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि प्राथमिकता यही हो सकती है कि सलमान खान अभी 55 साल के हो चुके हैं और इस स्थिति में इस तरह की फिल्में उनके ऊपर शोभा नहीं देती है। और आपको बता दूं कि प्राथमिकता यह भी हो सकती है कि उनकी फिल्में बैक टू बैक फ्लॉप होने का कारण यह भी हो सकता है कि ये पूरी तरह से जो कॉपी का कार्यक्रम चल रहा है, कॉपी पेस्ट का कार्यक्रम चल रहा है, आउटला का राधे में जिस तरह से कॉपी हुआ, जहां से आप कभी हॉलीवुड की कॉपी कर लेते हैं, कभी साउथ की फिल्मों का कॉपी कर लेते हैं, तो इससे कहीं ना कहीं ऑडियंस उनसे बिल्कुल नाखुश हो गई है, निराश हो गई है और बोर हो गई है। जिस तरह से वो कॉपी पेस्ट की जो प्रथाएं चला रहे हैं, कहीं ना कहीं अब उन्हें फिल्में अगर बनानी पड़ेंगी तो कहीं ना कहीं अब उन्हें एक नया कंटेंट पे काम करना पड़ेगा, कुछ फ्रेश स्टोरी पे काम करनी पड़ेगी। और इस तरह से जो वो आ जाते हैं एक ही एक्टिंग और एक ही तरह का ये करके जो आ जाते हैं, इससे कहीं ना कहीं ऑडियंस जो है वो पूरी तरह से बोर हो चुके हैं। अब उन्हें कुछ नया करने की कोशिश करनी पड़ेगी। दोस्तों, इतना कुछ होने के बाद, इतना बड़ा लॉस होने के बाद 300 करोड़ की फिल्म पिट गई पूरी तरह से राधे। इसके बाद फिर से सलमान खान अपनी बर्बादी का रास्ता बनाते हुए समझ में आ रहे हैं। इतना कुछ होने के बाद भी सलमान खान ने अब ये रिवील करने जा रहे हैं कि अब इतना लॉस हुआ फिर भी हम रुकने वाले नहीं हैं, फिर से चांस लेंगे। टाइगर फिल्म का जो सीक्वल बन रहा है, टाइगर 3 अब लाने की तैयारी हो रही है। अब जिस तरह से ये फिल्में पिट गई, अब टाइगर 3 को लॉन्च करने की कोशिश हो रही है। अब आप बता दीजिए, जिस तरह से राधे पूरी तरह से बॉक्स ऑफिस पे मुंह औंधे गिरी है, अब टाइगर 3 का जिस तरह से अगर लॉस होगा तो क्या सलमान खान फिर दोबारा इंडस्ट्री में दिखेंगे, नजर आएंगे? क्योंकि बात लाख दो लाख की नहीं है, 100 करोड़ 200 करोड़ का गेम होता है। और ऐसी स्थिति में अगर फिल्में पीटती हैं तो बड़ी बजट की फिल्में पूरी तरह से लॉस हो जाती है। फिल्में फ्लॉप अगर हो जाती है तो इसमें क्रिटिक्स की क्या गलती है, आम लोगों की क्या गलती है जो फिल्म को अच्छा बुरा भला कहते हैं। आपकी फिल्मों को कुछ लोग अच्छा भी कहते हैं, कुछ लोग बुरा भी करते हैं, इसमें उनका अधिकार है, डेमोक्रेसी है, लोकतंत्र है, इंसान खुल करके अपनी बातें रख सकता है। लेकिन अगर आप उस पर डिफेमेशन का केस कर देंगे, मानहानि का केस कर देंगे, तो कल को आपके फैंस ही आपके फैंस ही आपके फिल्में का रिव्यू नहीं करेंगे, आपकी फिल्में ही नहीं देखेंगे, क्योंकि आपको आपकी नाकामयाबी पे बुरा लग जाता है बातें कि मेरी फिल्म को बुरा कैसे कह दिया। अरे बुरा चीज़ को बुरा ही बोलते हैं सल्लू भाई, आपको बुरा नहीं लगनी चाहिए। अगर के आर के ने आपकी फिल्मों का थोड़ा सा अगर बुराई कर दी तो आपको बुरा नहीं लगना चाहिए, आपको ये कहना चाहिए कि चलो अगली फिल्म में थोड़ा सुधार लेंगे। लेकिन आप उसे 250 पन्ने का जिस तरह से आपने केस कर दिया मानहानि का, ये थोड़ा शर्मनाक बात है, इससे आपके इमेज पे बहुत ही गंदा इफेक्ट पड़ा है, इसको थोड़ा सुधारिए। दोस्तों सोशल मीडिया पे जो वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रही है, जो कि वेस्ट बंगाल की है, जिस तरह से टोर्नेडो वहां पे आया है, साइक्लोन, कैसे वहां की स्थिति पूरी तरह से तरबतर हो गई है, इस वीडियो में देखिए।
पेपर में से उड़ा है पूरा यार।
इस video को देखने के बाद आपको ज़रूर ऐसा लगा होगा कि अभी प्रकृति किस तरह से हर जगह गुस्से में है और तकलीफ में है और कहीं ना कहीं ये विकृत परिस्थिति आ रही है। हम लोग यही दुआ करते हैं कि इन सारी चीज़ों से हर कोई इंसान निकल जाए और अपनी ज़िंदगी खुशमय जिए। हालांकि एसएसआर की बहन श्वेता कृति ने जो बातें कही कि 14 जून को, उस महीने पूरे जून को वो क्या करने वाली हैं, इस पे आप लोगों की क्या विचार है? और सलमान खान जिस तरह से बर्बाद होने के लिए फिर से एक नया कारनामा करने वाले हैं, अपने फिल्म को लॉन्च करने वाले हैं टाइगर थ्री को, इस पर भी आपकी क्या सोच है? इन सारे मुद्दों पे आप लोग क्या सोचते हैं, इस विषय में अपनी विचार जरूर व्यक्त करें। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं ashish rathore विदा लेता हूं, धन्यवाद।